आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि झारखंड कर्मचारी चयन आयोग की तरफ से संयुक्त स्नातक प्रशिक्षित शिक्षक प्रतियोगिता परीक्षा 2016 का जो आयोजन किया गया था, आप सबको जानकारी होगा अभी तक सिर्फ दो परिमंडलों का रिजल्ट जारी किया गया है। बाकी परिमंडल का रिजल्ट को लेकर के कोई भी आधिकारिक रूप से घोषणा नहीं की गई है। हालांकि नियुक्ति की बात करें तो आपको बता दें जनवरी 2019 तक सभी शिक्षकों की नियुक्ति हो जाएगी। जी हाँ, ये खबर आप देख सकते हैं कि हाई स्कूलों में होगी सत्रह हज़ार आठ सौ सतासी शिक्षकों की नियुक्ति। राजकीय हाई स्कूलों में सत्रह हज़ार आठ सौ छियासी शिक्षकों की नियुक्ति जनवरी 2019 में होगी। दूसरी तरफ झारखंड कर्मचारी चयन आयोग ने कहा है कि दिसंबर के अंतिम सप्ताह तक जो है सभी जिलों के लिए चयनित शिक्षकों की नियुक्ति अनुशंसा भेज देगा। यानी कि दिसंबर के अंतिम सप्ताह तक कहा जा सकता है कि सभी अभ्यर्थियों के लिए जो है चयनित शिक्षकों की नियुक्ति की अनुशंसा जो है भेज दिया जाएगा। फिलहाल दो जिलों के लिए नियुक्ति अनुशंसा भेजी गई है। वहीं हाई स्कूलों में विषयवार गेस्ट टीचर रखे जाएंगे। यहाँ तक कि अब झारखंड में भी हाई स्कूलों में गेस्ट शिक्षकों को रखा जाएगा। साथ ही आपको बता दें कि शिक्षक नियुक्ति में हो रही देरी को देखते हुए स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के प्रधान सचिव एपीसी के सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों से ऐसा प्रस्ताव मांगा गया है। यानी कि अब झारखंड में भी अतिथि शिक्षकों की नियुक्ति होनी है। साथ ही सबसे बड़ी अपडेट यहाँ पे आपको दे, आपको जानकारी होगा कि 25% सीटों पर सीधी नियुक्ति से भरा जाए, इसको लेकर के अभ्यर्थियों ने कोर्ट में केस फाइल भी किया है। फिलहाल इस अपडेट में बस इतना ही। कहीं ना कहीं कहा जा सकता है कि यदि 25% सीटों पर सीधी नियुक्ति होती है तो सेकेंड लिस्ट भी जारी हो सकता है। फिलहाल इस अपडेट में।